दोस्तों, यह है Ceznick का mini printer, अब यह जो mini printer है, thermal printer है, लेकिन अलग इसलिए है, क्योंकि यह जो device है, यह built-in camera के साथ में भी आता है, मतलब की photo कीचिए और print कीचिए, देखते रहिए, तो यह है box packing, और चलिए इसकी unboxing करते हैं, वैसे key features यहां पर mention किया हुआ है, इसमें 800 mAh की battery ह दो से तीन घंटे का battery capacity है, इतना time चल सकता है, photo time 2-2.5 hours, USB charging के साथ में आता है, और instant print, video capture, photo capture और इस पर HD screen भी दिया हुआ है, तो चलिए, इसे मैं खोल देता हूँ, देखते हैं कि box में क्या-क्या मिलता है, वैसे यह product है, यह Amazon पर available है, और यह देखे, इस time की packing के साथ में अंदर कुछ booklets दिया हुआ है, जिसमें user manual है, यह है QR code, इसे scan करने के बाद आपको video instructions मिल जाएगा, किस तरीके से जो product है, आप उसे use कर पाएंगे, और यह देखे, काफी interesting बिखने वाला mini printer, जो की इस shape का है, I guess bunny rabbit का है, rabbit shape का, यह देखे, काफी interesting look के साथ में, and यहाँ पर display भी दिया हुआ है, pricing इसका बहुत बढ़िया है, और यह जो area है, यहाँ पर यह देखे, अंदर paper भी दिया हुआ है, ready to use, इसके जो eyes है, एक eye जो है, यहाँ पर camera दिया हुआ है, काफी unique सा design है, बच्चों को खास करके पसंद आने वाला है, in fact बच्चों के लिए बना हुआ करता है, in case अगर आपको यह लगाना नहीं है, तो आप निकाल सकते हैं, pink and almost off-white color यहाँ पर दिया हुआ है, काफी interesting look है, and यहाँ पर जैसे कि मैंने कहा display, कुछ buttons दिया हुआ है, यहाँ पर vents है, यह design element आगे की तरफ, इसे मैंने खोल के आपको बता दिया था, यहाँ पर जाएंगे, and यहाँ पर ही blade दिया हुआ है, तो tear करने के लिए भी काफी easy रहेगा, on करने के लिए यह on off button दिया हुआ है, और यहाँ पर यह speaker भी दिया हुआ है, तो sound भी हमें सुनाई देगा, फिलाल देखते हैं कि box में, और क्या-क्या है, इसके अलावा, यहाँ पर सारे क अपर मिल जाएंगे, interestingly, यह देखिए, एक और thermal paper, इस printer के अंदर भी thermal paper है, और यहाँ पर भी extra thermal paper दिया हुआ है, इस box में, यह है USB to type-C cable, यह hand strap दिया हुआ है, interesting design के साथ में, and एक और thermal paper, तो total, दो thermal papers इस box में, प्लस इस printer के अंदर भी एक thermal paper है, काफी अच्छा है, ताकिज, अच्छा है जो printer है, इसके उपर यहाँ पर देखे, TF card, microSD card slot भी दिया हुआ है, तो आप जो cards है, इसमें दाल सकते हैं, और इससे जो photo shoot करेंगे, वो card पर save कर पाएंगे, और यहाँ पर है type-C port, जिसे यूज़ करके, इसमें जो battery है, उसे आप charge कर पाएंगे, तो इसे on करने के लिए यहाँ पर button दिया हुआ है, on off का button, इसे मैं press and hold करता हूँ, यह देखे, यह on हो गया है, काफी बड़ी interface है, easy to use interface है, and I don't think यह touchscreen display के साथ में आता है, लेकिन यहाँ पर यह जो buttons दिया हुआ है, इसे यूज़ करके आप navigation कर पाएंगे, interface बहुत ही बड़ी है, काफी clean है, and यहाँ पर setting में जाके, मैं select करता हूँ, I guess, यह select के लिए होगा, okay, यह देखे, fill light, print, after capture, print, density, यह सारे options यहाँ पर अविलेबल है, आप set up कर सकते हैं, आपका requirement है इसके हिसाब से, image quality, 48 megapixel में यह shoot कर सकता है, which is actually very good, and यहाँ पर देखे, video भी shoot कर सकता है, video maximum full HD resolution, again very good, date stamp अगर आप चाहें, तो यह भी setup कर सकते हैं, screen savers, auto power off, तो यह सारे options यहाँ पर available है, back जाके, यहाँ पर camera में जाते हैं, again, इस तरीके से आपको जाना है, and यह select करते हैं, और यह देखे, मैंने expect नहीं किया था, कि इतना बढ़िया quality होगा, तो म मैं यहाँ पर यह photo किषता हूँ, यह बटन है, capture के लिए, इसने photo capture किया है, और यह timer, and इसने print करना शुरू कर दिया है, यह देखे, very impressive, और quality भी काफी अच्छी है, not bad, यह देखे, इसे मैं इस तरीके से भाढ़ सकता हूँ, and इसने यह print किया है, जो की काफी अच्छा है, क not bad, but आप अपना selfie भी shoot कर सकते हैं, मैं थोड़ी देर में try करने वाला हूँ, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उपर की तरफ यह lights भी दिया हूआ है, जो की RGB lights है, color change कर रहे है, काफी interesting दिख रहा है, जैसे कि मैंने का बच्छों को यह खास करके काफी पसंद आने वाला ह तो यहाँ पर दिखे, मैंने अपना selfie shoot किया है, और इसने यह photo print किया हुआ है, काफी बढ़िया है actually, अब दिखे, इस smartphone में जो application है, उसे install करने के लिए आपको यहाँ पर जो app का option है, उसमें आपको जाना होगा, और उसके बाद में जो M button है, इसे आपको प्रेस करना है, यह QR code का को scan करना है, fun print करके जो application है, उसे मैंने अपने smartphone पर install कर दिया है, यह देखे, यह है वो application, यहाँ पर picture print का option है, label print का option है, editor का option दिया हुआ है, text scan का option है, text, new sleep to do, बहुत सारे options यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, और यहाँ पर दिखे, animated portrait का option दिया हुआ है, यह क्या है, इस तरीके से आप animated portrait बना सकते हैं, तो इसमें AI painting भी दिया हुआ है, काफी interesting चीज़े यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, यह बचों के लिए खास करके काफी काम में आ सकता है, holidays, simple drawings, तो बहुत सारे ready-made characters आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, basic drawing architectural designs, thank you notes, for example, अगर मैं यह select करूँ, in fact, color try करते हैं, यह वाला select करते हैं, जैसे कि आप दिख सकते हैं, यह color में print नहीं करेगा, तो इसने black and white में इसे convert कर दिया है, तो मैं print करता हूँ, देखते हैं कि क्या होता है, और क्योंकि यह printer है, already connected है, तो मैं Bluetooth के माध्यम से, जो data है, यहाँ पर transfer कर सकता हू और यह print करना है, यहाँ से शुरू करतेगा, तो यह लिजिए, अब यह print हो गया है, जो design में ने select किया था, thank you का, वो यहाँ पर आ चुका है, यह देखें, काफी interesting है, काफी बढ़िया quality है, तो खास करके बच्चों को यह काफी पसंद आने वाल है, puzzles का option दिया हुआ है, तो sketches भी है, काफी interesting चीज़े हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, और यह जो application है, यहाँ पर ऊपर की तरफ, यह जो printer है, यह मैंने connect किया हूँ है, in case जो printer है, यह disconnect हो जाता है, तो यहाँ से आप फिर से इसे connect कर पाएंगे, यहाँ पर मैं यह एक नया slip का option देता हूँ, और यह जो icon है, यहाँ पर कोई भी एक icon यह वाला select करते हैं, इसका size आप increase कर पाएंगे, यह देखे इस तरीके से, and मैं directly print देता हूँ, यहाँ से, print, और confirm, अब यह print कर रहा है, यहाँ पर मुझे print output है, अब वो मिल जाएगा, काफी compact सा printer है, और अब यह print कर रहा है, यह दे इसके इंडर कोई भी ink नहीं है, सब कुछ यह जो thermal paper है, इसके जरीए हो रहा है, तो यह application है, यह जो यूज करके आप बहुत सारी चीज़े कर पाएंगे, लेबल प्रिंट कर पाएंगे, और खास करके addresses के लिए भी एक अफी बड़ी option है, addresses, print कर पाएंगे, sticky notes, create कर games भी है, यह जो games है, देखते हैं कि कौन से games है, यह एक game available है, और दूसरा game try करते है, यह देखे, यह वाला कुछ interesting लग रहा है, okay, यह snake वाला जो game है, Nokia phones पर आपको मिलता है, तो almost वैसे type का है, और यह एक और game है, maze game, यह देखे, इस type का, यह भी काफी interesting game है, इतने सारे games इस shoot करके, जो photo है, उसे print कर पाएंगे, और best use, I guess, birthday parties के लिए भी यह काफी बढ़िया हो सकता है, वैसे यह thermal paper है, अभी जो thermal papers होते है, इनका जो life है, एक कम होता है, comparatively, लेकिन अच्छे quality के thermal papers भी market में आते हैं, जिनकी जो life है काफी जादा होती है, तो यह देखे, यह कुछ samples म और फिर जो videos है, वो store होते हैं, और अगर आप उन्हें computer पर देखने के कोशिश करेंगे, तो जो quality है, वो इतनी बढ़िया नहीं है, मतलब कि जो print quality है, काफी अच्छी है, और इसकी best चीज़ यह है, कि आपके smartphone पर जो भी photos है, या फिर documents है, उन्हें आप यह जो printer है, इसके पर print कर पाएंगे, Bluetooth के जरिये, और जो application दिया हुआ है, उसके जरिये, अब यह जो product है, इसका pricing बहुत ही बढ़िया है, 3499 रुपीज, Amazon पर available है, link मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है, देखते रहे हैं,